Hello welcome back, this is Rajkamal. Hello guys, आज का टॉपिक I hope sound आ रही है आप लोगों को। आज का टॉपिक मैं डिस्कस करने वाला हूँ Circuit Breaker और Isolator में Isolator को। Circuit Breaker के बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है कि Circuit Breaker एक्चुअली होता क्या है। ये डिस्कनेक्ट करने का काम करता है अगर कोई फॉल्टी कंडीशन आता है ट्रांसमिशन लाइन के अंदर या किसी भी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में। लेकिन जब हमारे पास ऑलरेडी आप देखते हो Circuit Breaker था तो क्यों ज़रूरत पड़ी Isolator की। अब बात रही Isolator की, तो Isolator आप कहते होगे कि पहले Isolator क्या है यही नहीं समझ रहे हैं, तो क्यों आप कहते हो कि Circuit Breaker को रिलेट कर रहे हो Isolator से। सर जिस तरीके से Circuit Breaker दो परिपथ को डिस्कनेक्ट करने का काम करता है, सिमिलरली Isolator भी सिमिलरली Isolator भी दो परिपथ में डिस्कनेक्शन का काम करता है। दो परिपथ अगर एक क्लोज है तो उसको अलग करने का काम करता है। लेकिन आखिर इन दोनों में क्या डिफरेंस है कि Circuit Breaker की जगह पे Isolator का उपयोग नहीं करते और Isolator की जगह पे Circuit Breaker का उपयोग नहीं करते। तो सबसे पहले आज का जो टॉपिक था हमारा वो Isolator का था। ओके, Isolator अपने को डिस्कस करना था, लेकिन Isolator में समझने से पहले Circuit Breaker और Isolator का डिफरेंस आपको समझना बहुत जरूरी है और Isolator के बारे में थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। इसके बाद ही हम Isolator के टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि Isolator का टॉपिक एक अलग ही है, उसके बारे में पूरा पैटर्न के साथ पढ़ेंगे। सो सबसे पहले आज डिफरेंस देखना चाहते हैं कि Circuit Breaker और Isolator में क्या डिफरेंस होता है। सर Circuit Breaker के बारे में आप जैसे जानते हो कि दो परिपथ में डिस्कनेक्शन का काम करता है, और जिससे पहले कि मैंने आपको एनिमेशन में भी बहुत सारी चीज़ दिखाया कि किस तरीके से डिस्कनेक्ट होता है, ऑटोमेटिक ये कंट्रोल होता है। लेकिन जो आपका जो Isolators होते हैं सर, Isolator कुछ ये देखो कहीं से वायर आ रहा होगा यहाँ पे, एक सेकेंड के लिए आप देखिए, यहाँ फिलहाल जो आप देख रहे हो कहीं से ये कनेक्शंस आ रहे होंगे, वेट अ सेकेंड, ये कनेक्शन कहीं से आ रहा होगा, ये यहाँ से कनेक्शन कहीं जा रहा होगा, और जो ये परिपथ के बीच में जो लगा है ये क्या होता है सर, ये क्या होगा, ये इधर की ओर घूम जाता है और ये इधर की ओर घूम जाता है, ये सेंटर पॉइंट से ऐसे घुमा दिए जाते हैं, तो क्या होगा, बीच से इतनी दूरी का एक डिस्कनेक्शन बन जाएगा। तो ये भी क्या किया, परिपथ को डिस्कनेक्ट कर दिया, ये इधर की ओर मूव कर जाता है, ये इधर की ओर मूव करता है, ऐसे घूम जाएगा। इसका एनिमेशन मैं अभी दिखाऊंगा। तो क्या होगा, ये दोनों का डिस्कनेक्शन हो जाएगा। तो Isolator का आखिर उपयोग क्यों किया गया जब Circuit Breaker ऑटोमेटिक किसी परिपथ को डिस्कनेक्ट कर देता है? तो Circuit Breaker के बारे में तो ऑलरेडी जान रहे हो सर। Isolator क्या करता है, ये मैनुअली भी होता है, ऑटोमेटिक भी होता है। कई बार आपको ऑटोमेटिक की जरूरत होती है, ऑटोमेटिक आपको डिस्कनेक्ट कर देगा, या फिर मैनुअली कई बार आपको हैंड बाय हैंड ऑपरेट करना पड़ता है मैनुअली, ताकि ये डिस्कनेक्ट हो जाए। अब Isolator को समझना पड़ेगा, Isolator क्या है।
ओके, तभी आपको पता चलेगा कि क्यों इसके जगह पे इसका उपयोग नहीं करते और इसके जगह पे इसका उपयोग नहीं करते। हाँ, दोनों के बारे में एक चीज बता दूं, ये हमेशा लोडेड कंडीशन पे ऑपरेट होता है। कहीं लोड लगातार चल रहा है, कोई फॉल्ट आया तो ऑपरेट हो गया, लेकिन ये हमेशा नो लोड कंडीशन पे ऑपरेट किए जाते हैं। पहले लो, नो लोड कर दो, उसके बाद जो एनर्जाइज सिस्टम है उसके आप कह सकते हो पहले नो लोड कर दो तब इसको ऑपरेट कराओ। बाकी चीजें मैं बताऊंगा एनर्जाइज सिस्टम के बारे में। सो, ये दोनों की ये खासियत है, दोनों सर्किट को ब्रेक करने का काम करता है, लेकिन ये लोडेड कंडीशन में ऑपरेट होता है, ये नो लोड कंडीशन में ऑपरेट होता है। कभी भी अगर मेंटेनेंस की जरूरत होती है, Circuit Breaker को ऑफ अगर कर भी देते हैं उसके बाद, और आइसोलेटर का ऑपरेशन बहुत जरूरी है। आइसोलेटर को हटा देते हैं ताकि दो वायर आपस में डिस्कनेक्ट हो, दूरी बना के रखें। सो, पहले आपको सर एनिमेशन से आइसोलेटर के बारे में देखना पड़ेगा कि एक्चुअली आइसोलेटर होता कैसा है, उसके बाद ही हम समझेंगे कि दोनों में क्या-क्या डिफरेंस है। उसके बाद हम आइसोलेटर के टॉपिक पे जाएंगे। ओके, चलिए सर मैं आपको दिखा देता हूं पहले आइसोलेटर होता कैसा है। देखिए एक बार पहले देखिए, आपने बहुत जगह देखिए किस तरीके से घूमता, मूव कर जाता है। चलिए सर, तो आपने देखा किस तरह से आइसोलेटर मूव कर रहा है। फिर आप देखिएगा ये एक टाइप था जो बीच से मूव कर गया था। ओके, अब कई ऐसे टाइप होंगे जो दो कनेक्शन है, मान लो इधर से कनेक्शन जा रहा है इधर से जा रहा है, तो इसको बीच से ऐसे उठा देगा वर्टिकली। सो ऐसे भी कनेक्शन आपको देखने को मिलेगा। ये देखिए यहां से डिस्कनेक्ट होगा ये, ये और जब डिस्कनेक्ट होगा तो स्पार्किंग होगी, हेवी स्पार्किंग होगी, क्योंकि ट्रांसमिशन के कंडक्टर में बहुत एनर्जी रहती है। तो एक ये भी चीज आपको देखने को मिला सर, दो टाइप आपने देख लिया, एक तो बीच से मूव करता है तब भी डिस्कनेक्ट करता है, एक सीधे स्ट्रेट फॉरवर्ड में जाता है, और एक अदर टाइप के भी होते हैं आइसोलेटर। ये देखिए पेंटोग्राफ टाइप। ओके, तो ये भी आइसोलेटर है, यानी क्या था पहले एक दूसरे से कनेक्शन में नहीं था, बाद में कनेक्ट हो गया। ओके, इससे पहले भी आपने जब देखा था ये आइसोलेटर देखिए, पहले ये दोनों कनेक्शन में थे, बाद में ये आउट हो गया, यानी ये डिस्कनेक्ट कर दिया। तो ये भी एक मीडियम है जिससे चीजों को हम डिस्कनेक्ट कर लेते हैं। अब हम इसके डिफरेंस को देखेंगे कि कब Circuit Breaker का इस्तेमाल करते हैं और कहां और किस तरीके से करते हैं। ओके, आइए सर, सबसे पहले हम इसके बारे में देखते हैं। Difference between, sorry wait a second, difference between the isolator and Circuit Breaker. पहले आपको इन दोनों का डिफरेंस समझना होगा अच्छे से, तभी हम इसके बारे में समझ सकते हैं कि कहाँ आइसोलेटर का उपयोग किया जाता है और कहाँ आपका Circuit Breaker का उपयोग किया जाता है। आइए मैं पहले एक बार सर्किट मैं जनरल तरीके से बताता हूँ, फिर आपको इसको अच्छे तरीके से यहाँ से थ्योरी लैंग्वेज में बताऊंगा। देखिए कोई भी वायर ट्रांसमिशन लाइन की वायर जा रही है, ओके, सपोज that ये वायर जा रहा है, तो इस बीच में आपने एक लगा दिया है Circuit Breaker, एक लगाया है Circuit Breaker, और ये यहां भी एक लगा है आपका Circuit Breaker, Circuit Breaker रख दीजिए। तो यहां पे जब मैं बात करूं ना कि यहां भी Circuit Breaker है और यहां भी Circuit Breaker है, तो ये तो अगर चाहे तो इस बीच में कहीं आपको ऑपरेट कोई करना पड़े, कोई भी ऑपरेशन करना पड़े, मान लो कि ये तार सपोज that कि ये किसी सब स्टेशन के पास आ गया है, ये किसी सब स्टेशन के पास है, है ना, ये सब स्टेशन या ग्रिड के पास है। तो आप कहोगे कि सर जब आपको सब स्टेशन में मेंटेनेंस करना होगा तो Circuit Breaker को डिस्कनेक्ट करवा दीजिए और यहाँ भी Circuit Breaker को क्या करिए, डिस्कनेक्ट करवा दीजिए, तो इसका ऑपरेशन कर देंगे। लेकिन सर आपको ध्यान होना चाहिए, जब भी सब स्टेशन पे यहाँ आप किसी ग्रिड का मेंटेनेंस करते हैं सब स्टेशन का, तो आप यहाँ पे बीच में हमेशा यूज करते हो Isolator का। क्या यूज करते हो? Isolator का, और यहाँ भी Isolator का, Isolator का, Isolator का। ओके, सो ये क्या काम करता है Isolator? यहां यहां इन दोनों को Isolator क्या करता है सर, इन दोनों को अलग कर देता है, एक पार्ट से और एक एक पार्ट से यहां अलग कर देता है, तब ये आसानी से यहां पे आप मेंटेनेंस का काम करते हो। अब ध्यान से समझना, लोड के केस में आपको हमें Isolator हमेशा कब ऑपरेट होता है? नो लोड पर। Isolator हमेशा नो लोड पे ऑपरेट होता है, ये हमेशा नो लोड पे ऑपरेट होता है। मैं बता देता हूं अभी चीजों को। ये लोडेड कंडीशन पे ऑपरेट होता है, लोडेड कंडीशन पे, है ना, लोड कंडीशन पे, ये भी लोडेड कंडीशन पे। चीजों को समझिए पहले, समझिए सर क्या हुआ, जब भी आपको कहीं मेंटेनेंस या कुछ और चीज की जरूरत होती है तो आप पहले Circuit Breaker को ओपन करते हो। तो लोडेड कंडीशन में किसको ओपन करते हो? Circuit Breaker को। और जब आपकी बात आती है इसके रिगार्डिंग की, मैं बात करूं जब Circuit Breaker में आपको बात आती है Isolator की, तो पहले इसको ऑफ कर दिया जाता है। ये जैसे ही दोनों साइड से ऑफ किए, अब ये, अब इस पे कोई लोड नहीं रहा तो इसको नो, तब ऑपरेट करते हैं। सो नो लोड कंडीशन पे Isolator का ऑपरेशन होता है और लोडेड कंडीशन पे Circuit Breaker का ऑपरेशन होता है। क्लियर? अब यहाँ पे चीजों को और समझिएगा सर। कहता है कि आ, Circuit Breaker का उपयोग आपने जो किया है, Circuit Breaker का जो उपयोग किया है, तो ये फॉल्टी कंडीशन में ऑटोमेटिक ऑपरेट हो जाता है, तो Isolator का उपयोग क्यों करते हैं? देखिएगा, जब कोई फॉल्ट आए तो सबसे पहले Circuit Breaker ऑपरेट होगा सर। सब जब भी कभी फॉल्ट होगा तो Circuit Breaker उस टाइम में डिस्कनेक्ट करता है परिपथ को। ओके, Circuit Breaker ही डिस्कनेक्ट करता है परिपथ को, Isolator ऑपरेट नहीं होता, Isolator ऑपरेट नहीं होता। Isolator हमेशा कभी मेंटेनेंस या हेल्दी कंडीशन चेक करना या आपको लगातार और भी कोई इवेंट्स होते हैं उस टाइम में Isolator का उपयोग किया जाता है। सो Isolator ज्यादा गैप देता है, दो कंडक्टर के बीच बहुत ज्यादा गैप देता है, तब आप कोई मेंटेनेंस का काम आसानी से कर सकते हो। Circuit Breaker में गैप बहुत कम होते हैं। अब आपको पता है उसमें आर्क एक्सटिंग्विश होता है, अभी बहुत सारे आपको Circuit Breaker पढ़ना है तो उसमें गैप बहुत कम होता है, लेकिन उसके अंदर बहुत सारे गैस ऐसे फैल की फिल किए जाते हैं कि उसकी डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ इतना बढ़ जाता है उस एयर का कि वो उतने दूरी पे भी स्पार्क नहीं मार सकता। ओके, सो Isolator हमेशा नो लोड कंडीशन पे ऑपरेट होते हैं और जो Circuit Breaker होता है वो हमेशा लोडेड कंडीशन पे ऑपरेट होता है। जहां भी किसी ग्रिड ट्रांसमिशन लाइन के आसपास आप Circuit Breaker का इस्तेमाल करते हैं, जरूर वहां पे Isolator का इस्तेमाल करते हैं। ओके, किसी भी ट्रांसमिशन लाइन में, ध्यान से समझिए सर, किसी भी ट्रांसमिशन लाइन में अगर आप Circuit Breaker का इस्तेमाल आपको पहले ऑफ करते हो तो उसके बाद आपको भी, उसके बाद भी आप देखते हो ना उस वायर में, चूंकि ट्रांसमिशन लाइन वायर एनर्जाइज्ड होता है, इसमें एनर्जी बहुत होती है, इस वायर में एनर्जी बहुत होती है, तो जब आपने Circuit Breaker को ओपन कर दिया उसके बावजूद इस वायर में इतनी एनर्जी होती है कि अगर ये ऑपरेट होगा तो यानी दो तार जैसे एक दूसरे से दूरी बनाएगा तो स्पार्क करने लगता है, जो आपने वीडियो में देखा, जो आपने देखा स्पार्किंग क्यों हुआ, पहले Circuit Breaker ऑपरेट होने के बावजूद दोनों तार डिस्कनेक्ट हो गया, उसके बावजूद यहाँ स्पार्किंग हुआ, क्यों? क्योंकि इस वायर में हैवी, ये लंबी दूरी होती है, है ना, तो यहाँ पे इस वायर में बहुत एनर्जी होती है, इस वायर में क्या होती है, बहुत ज्यादा एनर्जी होती है, और दो एनर्जाइज चीज को अगर अलग डिफरेंस करूंगा, अलग अंतर करूंगा, मतलब दूरी बढ़ाऊंगा, तो तुरंत वो एनर्जाइज चीज क्या करेगा, डी एनर्जाइज होगा, जो कि हवा में स्पार्किंग कर देता है। आप देखोगे यहाँ पे तो चीजें आपको क्लियर पता होंगी। देखिए कैसा दिखेगा, ये देखिए एनर्जी था इस वायर में, इसीलिए डिस्कनेक्ट हुआ तो एनर्जी डिस्चार्ज हो गया ये, है ना। आगे भी आपको दिखाऊंगा मैं, वेट अ सेकेंड, आगे भी मैं आपको दिखाता हूं। ये देखिएगा यहाँ पे, ये देखो स्पार्किंग हो रही है ना यहाँ, देखो, क्योंकि ये एनर्जाइज्ड वायर है इसीलिए इसमें क्या स्पार्किंग होती है। अब चलिए इसके लैंग्वेज को सिखाता हूं मैं, इसके लैंग्वेज को आप देखिए। द मेन डिफरेंस, सॉरी ये बार बार ऐसा क्यों हो जा रहा है, चलिए कहता है the main difference between isolator and circuit breaker is an isolator is offline switching, offload switching, मतलब कि लोड नहीं रहता तब इसका ऑपरेशन करते हैं अपन। ये ऑटोमेटिक और मैनुअली दोनों होते हैं। ओके, ज्यादातर कंडीशन में अपन मैनुअली ऑपरेट करते हैं। Whereas circuit breaker is no load switching, circuit breaker is no load switching.
On load, sorry no load बोल रहा हूं, ऑन लोड। Circuit Breaker क्या होता है? ऑन लोड, लोडेड कंडीशन में ऑटोमेटिक, मान लो लोड कंडीशन में आपका सब चीज चल रहा है, हेल्दी है, कोई दिक्कत नहीं, कोई फॉल्ट आ गया फटाक से ऑपरेट हो जाता है। तो लोडेड कंडीशन था तभी ऑपरेट हो गया circuit breaker. Okay, now circuit breaker is designed to operate under load condition as they have to arc, as they have to, as they have to arc quenching mechanism where when an energized part is disconnected. अब यहाँ पे बातों को समझना होगा आपको। कह रहा है कि circuit breaker is designed to operate under load condition. Circuit breaker को आप लोडेड कंडीशन के लिए डिजाइन करते हो। As they have to arc, as they have to arc quenching mechanism. Arc quenching mechanism होता है, आर्क क्विंचिंग का मतलब होता है टू स्टॉप द आर्क। क्या होता है जब दो बॉडी कंडक्टर में, जब जहां पे चार्ज बहुत ज्यादा होता है, दो कंडक्टर जैसे डिस्कनेक्ट होगा सर, क्योंकि चार्ज इतना होता है इसीलिए वो स्पार्क करता है, और जब ये स्पार्क करेगा तो वो आग लगा सकता है। वो इतना हैवी होता है जो अच्छे अच्छे मेटल को, लोहे को गला सकता है, इतना हैवी आर्क होते हैं, या उसमें जो भी इक्विपमेंट होगा वो सबको डैमेज कर सकता है। सो, उस आर्क को बुझाने की कुछ टेक्निक होती है। जितने भी Circuit Breaker होते हैं उसमें कुछ जैसे एसएफसी डाल दिया, ऑयल डाल दिया, ये क्या करता है एयर के डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ को इतना बढ़ा देता है कि आर्क को बुझाने का काम कर देता है। थोड़ी दूरी के बाद आर्क को बुझा देता है। जैसे जैसे स्पार्किंग तब भी होगी पर उसके डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ इतना हो जाएगा कि वो आर्क को बुझा देगा, मतलब जो चिंगारी उत्पन्न होती है उसको बुझाएगा। ओके, now क्या बोला, तो ये जो है जो Circuit Breaker है वो किस पे काम करता है जी, आर्क क्विंचिंग मैकेनिज्म पे काम करता है। क्विंचिंग, आर्क क्विंचिंग मतलब आर्क को बुझाने, स्टॉप करने का काम करता है। When they are energized part, when an energized part is disconnect, जब आप energized part यानी दो कंडक्टर को डिस्कनेक्ट करोगे। ओके, आर्क इज प्रोड्यूस्ड, जब आप आर्क को डिस्कनेक्ट करते हो तो क्या होता है जी, आर्क प्रोड्यूस होता है, और इसी प्रिंसिपल पे काम करता है कि उस आर्क को बुझाने का काम करता है। And it should be quenched, और इस it should be arc, क्या बोला, डिस्कनेक्ट द आर्क। आर्क को जब डिस्कनेक्ट करते हो, मतलब कंडक्टर को जब डिस्कनेक्ट करते हो तो आर्क प्रोड्यूस होता है, उसको क्विंच करता है। And it should be quenched, quenched मतलब बुझा देता है। Circuit Breaker क्या करता है, उसमें बुझा देता है जो आर्क प्रोड्यूस होता है। अदरवाइज अगर ऐसा नहीं हो, आर्क को ना बुझाए, then it will damage the equipments. अगर आर्क को बुझाने का टेक्निक अपन ना यूज करें तो क्या करेगा, वो इक्विपमेंट को डैमेज कर देगा। क्लियर, I hope clear होना चाहिए।
ये देखते हो ना Circuit Breaker ऐसे दिख रहा है, लेकिन इसके अंदर देखिए इतना बड़ा सर्किट क्यों बना। इसमें एक है डिस्कनेक्ट करने के लिए मशीन्स यूज किए जाते हैं, मैकेनिज्म यूज होते हैं, और इसके अंदर गैसेस फिल किए जाते हैं ताकि एयर का डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ ज्यादा हो। हवा एक लिमिट तक वोल्टेज को सस्टेन कर सकता है, एक लिमिट से ज्यादा अगर है वोल्टेज अगर है हवा और दूरी कम है तो आर्क प्रोड्यूस होना एकदम स्वाभाविक है। आप देखते हो दो तार हाई वोल्टेज का कभी सटता नहीं आपस में, हवा में ही स्पार्क कर देता है, क्योंकि वोल्टेज लेवल इतना ज्यादा है कि एयर की डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ जो होती है, हवा की प्रतिरोध करने की क्षमता जो होती है, उस वोल्टेज को सहने की क्षमता वो नहीं सह पाता, वो स्पार्क कर जाता है, एयर को आयोनाइज कर देता है। I hope चीजें क्लियर होंगी। Next, always isolator are operated after the circuit breaker operated. मतलब सर्किट आप Isolator को तभी ऑपरेट करोगे जब Circuit Breaker को पहले अलग कर दोगे, है ना। जैसे कि इससे पहले वाले एक लेक्चर में यहाँ पे मैंने दिखाया था, जब सर्किट Isolator को नो लोड पे ऑपरेट करना तो सर्किट ट्रांसमिशन लाइन में अगर लगा हुआ है तो अगर Circuit Breaker लगा ही रहेगा तो ये ऑपरेट करोगे तो नो लोड में थोड़ी नहीं हुआ, तब तो लोडेड कंडीशन पे हो गया। इसीलिए पहले इसको ऑपरेट करते हैं। इसको ऑपरेट करने से ये क्या हो गया, नो लोड में हो गया। नो लोड में होने के बाद Isolator का उपयोग करते हैं। सो, क्या क्या है, so always isolator operated after the circuit breaker is operate. पहले Circuit Breaker को ऑपरेट कराएँगे तब Isolator का उपयोग करना पड़ेगा, है ना। While connecting first the circuit breaker is connected then isolator is closed. जबकि while जब कनेक्ट करोगे, जब बात कनेक्शंस की आएगी, जब आप आपने सब कुछ हेल्दी कर दिया, सब कुछ सही हो गया आपका ट्रांसमिशन लाइन के अंदर या सब स्टेशन के आसपास, तब जब आप कनेक्शन की बात आएगी तो सबसे पहले क्लोज इसको करना है, सबसे पहले क्लोज इसको करना है, इसको भी क्लोज करना है, तब भी कोई कनेक्शन नहीं होगा, तब भी कोई बाईपास इलेक्ट्रिसिटी नहीं जाएगा क्योंकि ये भी ओपन है। पहले जब क्लोज कनेक्टिंग की बात होती है सबसे पहले Circuit Breaker को क्लोज करना पड़ता है और उसके बाद Isolator को कनेक्ट करना होता है। हो सकता तभी भी स्पार्किंग तो होगी, Isolator जब कनेक्ट करेंगे तब भी स्पार्किंग होगी, लेकिन जब कनेक्टिंग की बात होगी तो पहले ऑपरेट पहले क्लोज करना पड़ेगा Circuit Breaker को, तब करेंगे Isolator को। लेकिन जब ओपन करने की बात होगी तो सबसे पहले ओपन करेंगे Circuit Breaker को, तब करेंगे Isolator को। Okay, next, then the isolator is closed. Clear? Circuit breaker is operated after getting the fault signal. Circuit breaker जो मोस्टली ऑपरेट होता है कब होता है, जब कोई लोडेड कंडीशन में कोई भी फॉल्ट आ गया, सडन चेंज हो गया उस, उस पैरामीटर्स में, तो ऑटोमेटिक Circuit Breaker ऑपरेट होता है और दो परिपथ को ब्रेक कर देता है।
Getting the fault signal from the relay to disconnecting disconnect the fault part from the healthy one which high current passes through the that part. और Circuit Breaker तभी ऑपरेट होता है जब उसमें रिले सेंस करता है, रिले देखता है एक लिमिट से ज्यादा करंट हो गया, तो आपको पता है हमेशा बोला बोला हूं क्या, रिले क्या करता है, सिग्नल किसको भेजता है, Circuit Breaker को, कहता है भाई तुम ऑपरेट हो जाओ, और ये ऑपरेट होता है तो दो तार को आपस में डिस्कनेक्ट कर देता है, दो तार को आपस में डिस्कनेक्ट करने का काम करता है, है ना। चलिए, और ये रिले कब ऑपरेट होता है, जब वो देखता है कि आपका करंट एक लिमिट से ज्यादा हो चुका है। And then the isolator operates either manually or automatically depend upon the availability. मतलब कहता है कि इसके बाद आप क्या करते हो, जब रिले सेंस करता है, Circuit Breaker को भेज दिया, Circuit Breaker ऑपरेट हो गया, उसके बाद Isolator ऑपरेट करता है। अब आप Isolator को मैनुअली जहां पे खुद से वो अपने आप नहीं हो सकता तो हैंडल के मदद से क्या करते हैं, कोई बंदा ऐसे घुमाएगा तब वो जाके आपस में घूम जाएगा तो डिस्कनेक्ट हो जाएगा उसके बाद, है ना। या फिर कई बार ऑटोमेटिक होता है कि अपन स्विच दिए, मोटर का कनेक्शन है, वो जाके डिस्कनेक्ट हो गया। ओके, इसमें ऐसा कोई सेंसिंग डिवाइस नहीं होता कि फॉल्ट आया और फॉल्ट के करंट को इसने देखा बहुत ज्यादा हुआ अपने आप डिस्कनेक्ट हो जाएगा, नहीं, ये Isolator की बिहेवियर नहीं होती है। Isolator होता है आराम से कनेक्ट रहेगा, जब तक आप उसको साथ छेड़छाड़ नहीं करोगे वो घूमेगा ही नहीं। ओके, तो I hope आपने Isolator के बारे में समझ लिया कि Isolator क्या चीज है, Isolator और Circuit Breaker क्या चीज है। दोनों के अलग अलग एप्लीकेशन है, दोनों Circuit Breaker को ब्रेक करने का ही काम, सर्किट को ब्रेक करने का ही काम करता है। I hope इन चीजों को समझ चुके हैं, क्योंकि अपना टॉपिक है Isolator। अब Isolator को हम बहुत अच्छे से समझ जाएंगे और उसके टाइप्स को भी बहुत अच्छे से देख पाएंगे। तो I hope इनमें कोई कंफ्यूजन नहीं रहा होगा, I hope इनमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहा होगा। तो अपकमिंग क्लास में, नेक्स्ट क्लास में इसके बारे में मैं डिस्कस करने वाला हूँ। ओके, चलिए सर, मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में अबाउट Isolator।